chloe domont का नाम आप में से कई लोगों ने नहीं सुना होगा। ये बहुत ही काबिल राइटर हैं और एक बेहतरीन डायरेक्टर भी। इन्होंने आज से पहले सिर्फ टीवी शोज के एपिसोड को ही राइट और डायरेक्ट किया है, जैसे कि Suits, Shooter, Star Trek Discovery वगैरह वगैरह। और फाइनली इन्होंने एक मूवी डायरेक्ट की है जिसका नाम है fair play, जो कि सनडांस फिल्म फेस्टिवल और ज्यूरिक फिल्म फेस्टिवल में दिखाई गई। और कल जाकर ये मूवी नेटफ्लिक्स पर रिलीज हुई और साथ ही कुछ सेलेक्टेड थिएटर्स में भी। तो गाइज ऑनेस्टली अगर मैं बताऊं तो इस मूवी के ट्रेलर में ही 80% ऑफ the story दिखा दी गई है कि एक कपल है जो कि एंगेज्ड है और वो एक ही ऑफिस में काम कर रहे हैं, बट उन्हें अपना रिलेशनशिप छुपाना होता है because of the company policies. और सडनली जो लड़की है एमिली, उसका प्रमोशन हो जाता है और वो लड़का यानी कि लूक, वो हो जाता है उसका जूनियर। तो ट्रेलर से साफ पता चलता है कि इस मूवी में आगे क्या क्या चीजें होने वाली हैं। But there was some work related thrill I felt, तो मैं पहुंच गया ये मूवी देखने। तो क्या ये मूवी सच में वो थ्रिल्स और चिल्स दे पाती है जैसा कि ट्रेलर में था, ये पता करेंगे हम आज के वीडियो में, जो कि है fair play movie review. एक चीज मैं आपको सबसे पहले क्लियर कर देता हूं कि इस मूवी में सेक्स सीन्स हैं, न्यूड सीन्स हैं और गालियां भी हैं। बट आप में से कई लोग शायद आर्ग्यू करोगे कि यार ये सीन्स दिखाने जरूरी नहीं थे, उसके बिना भी ये मूवी आराम से चल सकती थी। बट ऐसा बिल्कुल नहीं है, ये सेक्स सीन्स दिखाने कंपलसरी थे ताकि आपके दिमाग में ये बात क्लियर हो जाए कि ये एक ऐसा कपल है जो कि साथ में बाथरूम तक भी शेयर कर रहा है। तो ये दोनों एक दूसरे के साथ किस लेवल तक कंफर्ट में आ गए हैं और फिर इवेंट वाइज ये कैसे एंगेज हुए। फिर इस कपल की जो केमिस्ट्री है वो ऑफ the charts जा रही है, चाहे वो एक दूसरे के करियर को सपोर्ट करने की बात हो या फिर वाइल्ड सेक्स की, जहां ये दोनों एक ही कंपनी में फाइनेंशियल एनालिस्ट हैं। बट चीजें तब यू टर्न मार लेती है जब एमिली को प्रमोशन मिल जाता है। बट यहाँ पर एमिली को वो प्रमोशन चाहिए भी नहीं था। अब इसके बाद की जो स्टोरी है वो आप में से कई लोगों ने प्रेडिक्ट कर ली होगी, बट इस चीज को हाइट्स तक लेकर जाती है इस मूवी की सिनेमेटोग्राफी और sound design. Right from the first minute आपको एक सेंस ऑफ अर्जेंसी फील होगी, आपको लगने लगेगा कि यार ये कुछ बुरा होने वाला है इस सीन में शायद। और सीन्स भी फिर ऐसे थे ना कि अगर कपल रोड क्रॉस कर रहा है तो आपको लगेगा कि यार ये दोनों कार से ठुक जाएंगे, या अगर किसी पार्टी में तो आपको लग जाएगा कि यार कोई किसी पे हाथ उठा देगा या फिर कोई किसी को गोली मार देगा, ऐसा सब। फिर इस मूवी में जो कॉर्पोरेट ऑफिस दिखाया गया है that is absolute bloody jungle, और इसमें काम करने वाले लोग कंप्लीटली भेड़िए। और देखो यार इस चीज से मना मत करना, हम सबके ऑफिस में यही होता है कि अगर लड़की को प्रमोशन मिलता है तो इसका मतलब यही होता है कि उसने सीनियर के साथ सेक्स कर लिया है। अब ये ऑफिस रूमर जो है ये उसके फियांसे पर कैसे असर डालती है, ये सारी चीजें बहुत अच्छे तरीके से दिखाई गई है, जहां पर इस कपल के बीच ऑफिस और सेक्सुअल टेंशन हमें देखने को मिलती है। And to be very honest इस पूरी चीज पर इन लोगों ने नोज डाइव किया है और इसमें भी मेरे हिसाब से इन दोनों एक्टर्स ने अपनी तरफ से पूरी जान लगाई है। Phoebe Dynevor का role play was very natural, जहां पर उनको दिखाना था कि वो एक ऐसी लेडी है जो कि स्किल्स के भरोसे अपनी जिंदगी में आगे बढ़ी है और मोस्टली वो अपने काम से मतलब रखती है, और इन्हीं चीजों से इंप्रेस होकर उसका जो सीनियर है वो उसको प्रमोशन भी दे देता है। फिर है ल्यूक, जिसका रोल प्ले किया है Alden Ehrenreich ने, और इन्होंने बहुत सटली बहुत सारी लेयर्स क्रिएट की है अपने कैरेक्टर में। और ये बंदा यूं तो सपोर्टिव है और बहुत ग्रेटफुल भी, बट इस बंदे का अल्फा मेल ईगो बहुत नाजुक है। अगर आपने उस चीज को थोड़ा सा टच भी कर दिया तो ये आदमी बिखर जाएगा।
और इस चीज में उन्होंने जो रेंज ऑफ इमोशंस प्रेजेंट किए हैं वो लाजवाब है। इसके बाद इस मूवी में एक बहुत सटल सा सिंबलिज्म यूज किया है। इस मूवी का स्टार्ट और एंड खून की बूंदों से होता है, जो कि इस पूरे प्लॉट के सर्कल को क्लोज करते हुए क्रेडिट सीन्स की तरफ बढ़ता है। तो एक ये चीज मुझे बहुत अच्छी लगी। And finally Chloe Domont, hats off to you to pull this off in a very sleek and engaging manner. मैं यहाँ पर इस चीज से भी अग्री करता हूँ कि ये प्लॉट मैंने बहुत बार ऑलरेडी देख लिया है, बट इस पूरे टॉपिक पर नोज डाइव करना ये मैंने पहली बार देखा है। इन सब के बाद इस मूवी को मैं लंबे टाइम तक याद जरूर रखूंगा, जहां पर इतनी सारी चीजें एक साथ हो रही हैं, जैसे कि office politics, gender discrimination, personal life और वर्क लाइफ का कंपार्टमेंटलाइजेशन, सेक्सिस्ट और cutthroat coworkers and what not. अब इस मूवी का एक छोटा सा माइनस पॉइंट जो मेरे लिए माइनस पॉइंट नहीं था बट शायद आप लोगों के लिए हो, और वो था इस मूवी का रन टाइम जो कि है one hour and fifty two minutes का। बाकी इस मूवी की मैच्योरिटी रेटिंग मैं आपको ऑलरेडी बता चुका हूं। और मेरा इस वीडियो की शुरुआत में जो सवाल था कि क्या ये मूवी उतने थ्रिल्स और चिल्स देती है, तो उसका जवाब है यस डेफिनेटली। और मेरी साइड से इस मूवी को फोर आउट ऑफ फाइव, जो कि इस मूवी को fun filled one time watch भी बनाता है और प्लस इस मूवी से आप बहुत कुछ सीख भी सकते हो, स्पेशली अगर आप किसी रिलेशनशिप में हैं या फिर एंगेज्ड हैं या फिर मैरिड हैं। And that's it for today. आज के वीडियो में बस इतना ही। ये रिव्यू हेल्पफुल और लॉजिकल लगा तो don't forget like and subscribe. मैं मिलता हूं आपको नेक्स्ट रिव्यू में, तब तक ध्यान रखो अपना, be awesome and bye bye.